नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आपको बता दें कि अभी हाल ही में टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत का एक बहुत बड़ा बयान आया है। जी हां, ऋषभ पंत ने क्या अपने बयान में कहा है और किस तरह से उनका ये बयान टीम इंडिया के लिए शुभ संकेत साबित हो सकता है, वो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, इसलिए आप सभी हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि पिछले लंबे टाइम से ऋषभ पंत की फॉर्म जो है वो काफ़ी शानदार चल रही है। अब ऐसे में ऋषभ पंत से अभी हाल ही में एक इंटरव्यू लिया गया, जहां पर ऋषभ पंत का कहना है कि मैं पिछले साल की तुलना में अब काफ़ी बेहतर मानसिक स्थिति में हूं। जी हां, भारतीय टीम के युवा विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत पिछले कुछ महीने से शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने बल्ले और विकेट कीपिंग दोनों से ही टीम को जीत दिलाने में अहम योगदान दिया है। पंत ने अपने खेल और फिटनेस पर कड़ी मेहनत करते हुए खुद को साबित किया। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के आखिरी दिन से पहले पंत ने अपनी फिटनेस और मानसिकता पर बात की है। आईसीसी ने बुधवार को अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो साझा किया, जिसमें ऋषभ पंत ने बताया कि वो अपनी मानसिकता पर कैसे काम कर रहे हैं और इस समय उनकी मानसिक स्थिति भी बहुत बेहतर है। तेईस साल के बाएं हाथ के बल्लेबाज ने वीडियो में कहा, मुझे लगता है कि मैं पिछले साल की तुलना में बहुत अधिक आश्वस्त खिलाड़ी हूं, क्योंकि एक व्यक्ति के रूप में जब आप एक अलग मंच पर आते हैं, खास तौर पर घरेलू स्तर से लेकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट तक, तो आपको उस स्तर पर सेट होने के लिए कुछ समय चाहिए होता है। पंत ने आगे कहा, मैं केवल अपनी मानसिकता पर काम कर रहा हूं और मुझे लगता है कि मैं काफ़ी बेहतर मानसिक स्थिति में हूं, जो कि टीम इंडिया के लिए भी एक बहुत ही अच्छे संकेत है। आपको बता दें कि ऋषभ पंत जैसे बल्लेबाज का अच्छी मानसिकता में होना बहुत जरूरी है, क्योंकि ऋषभ पंत एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो अकेले अपने दम पर टीम इंडिया को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल तक लेकर के आए हैं और इसी का नतीजा है कि आज team India world test championship final में न्यूजीलैंड के सामने टक्कर ले रही है। तो उम्मीद करते हैं कि ऋषभ पंत का इसी तरह का मानसिक पूरी तरह से टीम इंडिया के लिए आने वाले दिनों में कारगर साबित होगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।